हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग सी फोर साइकिल या सी फोर पाथवे, इसे हम लोग हैच स्लैग पाथवे भी कहते हैं, इसके बारे में आज पढ़ेंगे। ठीक है, और ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि यही वो साइंटिस्ट हैं या बायोलॉजिस्ट जिन्होंने इस पूरे पाथवे को ऑब्जर्व किया था और इसको डिस्कवर किया था। जैसे सी थ्री पाथवे या सी थ्री साइकिल को बेल्विन केल्विन साइकिल भी हम लोग कहते हैं, क्योंकि केल्विन ने उस पूरे पाथवे को और उनके साथ जो कोवर्कर्स थे उन्होंने पूरा डिस्कवर किया था। अच्छा, सी फोर पाथवे जिस तरह के प्लांट्स में चलता है उनको हम लोग सी फोर प्लांट्स कहते हैं। ठीक है, तो कुछ फीचर्स जो हैं पहले उन्हें समझ लेते हैं कि सी फोर प्लांट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं और क्या स्पेशल फीचर पाए जाते हैं सी फोर प्लांट्स में जो कि सी थ्री प्लांट्स में नहीं पाए जाते हैं, और क्यों सी फोर प्लांट्स इवॉल्व हुए उसको भी समझेंगे। दो पॉइंट्स यहाँ पे समझ लीजिए। एक तो सी फोर प्लांट्स में की जो लीफ की एनाटॉमी होती है वो थोड़ी सी अलग होती है, जो भी मैं आगे आपको दिखा दूंगा, मैंने ऑलरेडी डायग्राम बनाया हुआ है। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इनमें फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। फोटो रेस्पिरेशन की प्रोसेस जो है वो एब्सेंट होती है यहाँ पे। ठीक है, ये एब्सेंट होती है। और सी थ्री प्लांट्स की जब आप बात करेंगे तो उनकी लीफ एनाटॉमी अलग मिलेगी, और दूसरा फोटो रेस्पिरेशन जो कि एक वेस्टफुल प्रोसेस मानी जाती है वो सी थ्री प्लांट्स में पाई जाती है, राइट। अब मैं पेज चेंज करता हूँ और आपको जहाँ पे मैंने ऑलरेडी डायग्राम बनाया हुआ है वहीं पे आता हूँ। देखिए, ये सी फोर प्लांट की लीफ एनाटॉमी है और इसमें ख़ास करके हमको kranz anatomy को बहुत ज़्यादा फोकस करना है। तो kranz anatomy में क्या होता है कि ये तो मीजोफिल सेल है जो कंसेंट्रिक लेयर बनाती है, और उसके ठीक नीचे आपको मिलेगी bundle sheath cells. Large bundle sheath cells होती हैं जो कई सारी लेयर बनाती है around the vascular bundle, right. ये वैस्कुलर बंडल जाइलम और फ्लोएम हो गया, और उसके चारों तरफ क्या पाया जा रहा है, बंडल शीथ सेल्स। और बंडल शीथ सेल्स से जस्ट सटी हुई एकदम क्लोज कॉन्टैक्ट में आपको कौन सी सेल्स दिख रही है, मीजोफिल सेल, राइट। दूसरा पॉइंट आता है, मीजोफिल के अलावा जो बंडल शीथ सेल्स हैं इनमें भी क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और लार्ज नंबर में पाया जाता है। लेकिन इन बंडल शीथ में पाए जाने वाले क्लोरोप्लास्ट की खास बात क्या होती है, ये ए ग्रेनम होते हैं, ए ग्रेनम, राइट। और ए ग्रेनम होने की वजह से इसमें ग्रेनम नहीं होगा, केवल स्टोमेटल लैमली होगा, है ना, स्टोमा stomal lamellae, not stomatal, stomal lamellae होगा, स्ट्रोमल। उस स्ट्रोमल लैमली में आपको याद होगा केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट प्रेजेंट होता है, जबकि जो मीजोफिल सेल है उसमें नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट पाए जाएंगे, यानी ग्रेनम वाले, उसमें ग्रेनम प्रेजेंट होगा। मैंने गलत लिख दिया था पहले, इसको सही कर देता हूँ। इसमें फोटोसिस्टम फर्स्ट और फोटोसिस्टम सेकंड दोनों ही होगा। फोटोसिस्टम सेकंड अगर है तो यहाँ पे ऑक्सीजन इवॉल्व होगी, ये याद रखिएगा।
राइट। और केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट है तो ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं होगी। इस ऑक्सीजन का बहुत बड़ा रोल होगा। और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो kranz anatomy में आपको समझने हैं और वो आगे काम भी आएंगे फोटो रिस्पिरेशन में, इस चीज़ को एकदम याद करके रखिएगा। तो ये हो गई kranz anatomy, ठीक है। Large bundle sheath cells surround the vascular bundle and ये बाहर की तरफ जो सेल्स मिल रही हैं इनको हम लोग क्या बोल रहे हैं, मीजोफिल सेल। क्लोरोप्लास्ट दोनों में, लेकिन दोनों के क्लोरोप्लास्ट में थोड़ा सा अंतर है। जो बंडल शीथ में क्लोरोप्लास्ट पाया जा रहा है उसमें ग्रेनम नहीं है, ए ग्रेनम कंडीशन है, केवल स्ट्रोमल लैमेली मिल रहा है। तो स्ट्रोमल लैमेली में केवल क्या होता है, फोटोसिस्टम फर्स्ट, जबकि जो क्लोरोप्लास्ट मीजोफिल सेल में पाया जा रहा है उसमें फोटोसिस्टम फर्स्ट और फोटोसिस्टम सेकंड दोनों है, क्योंकि यहाँ पे ग्रेनम प्रेजेंट होता है, साथ ही साथ स्ट्रोमल लैमेली भी है, राइट। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो मीजोफिल सेल है, इस मीजोफिल सेल्स के अंदर रूबिस्को एंजाइम एब्सेंट होता है, रूबिस्को एंजाइम एब्सेंट होता है, ये एब्सेंट होगा, राइट। और प्रेजेंट कौन सा एंजाइम होता है, phosphoenol carboxylase, PEP carboxylase enzyme यहाँ पर प्रेजेंट होता है, राइट। ये इंपॉर्टेंट है। और इसकी रिवर्स सिचुएशन आपको मिलेगी बंडल शीथ में। बंडल शीथ में क्या होता है, फास्फोइनॉल कार्बोक्सिलेज प्रेजेंट हो, एब्सेंट होगा और रूबिस्को क्या होगा, प्रेजेंट होगा। मैं आगे एक पेज और आगे करके शो कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियर हो रहा होगा, है ना, कि मीजोफिल सेल में आप देखिए phosphoenol pyruvate carboxylase enzyme present है, क्लोरोप्लास्ट ग्रेनम है, दोनों फोटोसिस्टम प्रेजेंट है। आप बंडल शीथ में देखेंगे तो बंडल शीथ में क्या है, रूबिस्को तो प्रेजेंट है लेकिन पीईपी कार्बोक्सिलेज यहाँ पर नहीं दिख रहा है, एब्सेंट है। क्लोरोप्लास्ट एग्रेनम है, केवल फोटोसिस्टम फर्स्ट प्रेजेंट होता है, इसकी सेल वॉल थिक होती है ताकि ऑक्सीजन आउटर साइड से यहाँ पे इंटर ना कर सके, राइट, या इधर से इधर इंटर ना कर सके। kranz anatomy के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको देखते हैं जो स्पेशल फीचर है। Large bundle sheath cells around vascular bundles and may form several layers, ठीक है, कई, अ, कई सारी लार्ज सेल्स होती हैं बंडल शीथ की और वो कई सारी लेयर्स भी बना सकती हैं around the vascular bundle. They have large number of chloroplast, chloroplast इसमें बहुत ज़्यादा नंबर में होता है। सेल वॉल थिक होती है, इम्परवियस होती है to gases exchange and no intercellular space. इसके अलावा such anatomy is called the kranz। मतलब ये जितने कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो c4plant की लीफ में पाई जाती हैं, इस कैरेक्टरिस्टिक को ही हम लोग बोलते हैं kranz anatomy. क्रांस का मतलब एक्चुअली रीत होता है, रीत मतलब मोतियों की माला हम कह सकते हैं, ये वर्ड यूज़ होता है।